नेहा बात हम हमाई साथ हमाई सयोगी इस वक्त चुड़ चुड़ चुकी हैं वो सैंड गाउं जो रावत विपिन रावत सीडियस विपिन रावत का जो गाउं है वहाँ पर ही मौझूद है नेहा एक ऐसी एक शती हुई है जिसको पूरा करपाना नामुम्किन सा है और ऐसे म यह पूरा देश महसूस कर रहा है लेकिन उनका परिवार क्या महसूस कर रहा है परिवार के रिष्टेदार के लोग क्या कहरे है तो यहाँ पर उनके चाचा चाची और चाचा का परिवार रहता है मेरे ठीक पीछे आप उनका घर देख सकते हैं यह सेंड गाओं है दरसल कोट दुआर से थोड़ी दूरी पर यह गाओं से थे पकडंडी एक कच्छे रास्ते की यहां तक आती है मुख के सड़क रास्ता यहां स फिर से आऊंगा और अपनी पूरी रिटायर्मेंट प्लान्स उनके दरसल इस गाउं के इर्दगिर्द थे उनका कहना था कि जब एक बार मैं सेवा निवरित हो जाऊंगा तब इसी गाउं में रहूंगा इसी गाउं के विकास के लिए काम करूंगा और साथी इनुन ने ये भी कहा कि यहां के लोग जो पलायन करते हैं वो मुझे बहुत जादा पीडा देता है मैं चाहता हूं कि लोग यहीं रहें यहीं पर उन्हें रोजगार मिलें यहीं पर उनके लिए सारी सुवधाएं हो और दरसल ये पूरा का पूरा पूरी इलाका अगर आप देखें तो यहां पर मून भूत सुवधाएं भी बहुत मुश्किल से मिल पाती हैं बहुत दूर दराज इलाकों में यहां पर कहीं पर बिजली नहीं हैं कहीं पर पानी के दिक्कते हैं तो यह सब जैनरल बिफिन रावत दूर करना चाहता है जब हमने परिवार वालों से बात की तो उ उनका यहाँ पर गुजरा पढ़ाई उन्होंने देहरादून से की, अब उनकी दो बेटिया मुंबई में रहती हैं, लेकिन अब हाल फिलाल जितने भी आपने दौरे देखे होंगे, उनकी पत्नी उनके साथ होती थी, क्योंकि बहुत एक लंबा वक्त था, जब वो सेवा में हर एक में आता रहता है, किसी तरीके से वो चाहते हैं कि वो सेना के लिए सर्व करें, सेना के लिए ही आगे जाएं और सेना के लिए हर वो काम करें जो उनके इस देश भाव, इस देश भक्ती के भाव को दर्शाता हो, उनको एक तरीके से यह कहा जाए कि पहले चीफ ऑफ स्टाफ का जो पद भी दिया गया, वो समिधान में बदलाव करके दिया गया, यानि कि एक ऐसा टैलेंट उनमें पहचाना गया, एक ऐसी अद्भुत नेत्रत शमता, खास तोर पर निड़ने लेने की, जो बहुत जरूरी होती है किसी भी आर्मी चीफ के लिए, किसी भी सेना ध्यक्ष के लिए, ये डिसिजन मेकिंग पावर और दूर दर्शी होना, ताकि आप अपने सेना में जो तक्नीकी एडवांसमेंस हैं, उनको शामिल कर सके, ऐसे हतियार और ऐसी चीजों से अपनी सेना को लेस कर सके, जो उनको देश में नहीं पुरे विश्व में अडवां बना सके, उनको एक ऐसा डिफेंस मेकानिजम दे सके, ताकि उन्हें हरा पाना मुश्किल ना हो सके, और ऐसे में उनका वो बयान यार आता है, जब उन्होंने पाकिस्तान को दुश्मन नंबर दो बताया था, यानि कि दूर दर्शी होने के लिहाज से विपिन रावत में च चीन लगाता, लगा रहता है, लेकिन एक बाद फिर से दरसल आपको वो जगह दिखा देते हैं, जहां पर उनका पैत्रिक गाउं, जहां सेंड गाउं, जहां पर हम मौझूद हैं, इस गाउं में कई सारी स्मृतिया, कई सारी यादें और पूरा पूरा गाउं इस वक्त श जोक डेकलेर कर दिया गया है, और यहां के लोग कह रहा हैं, कि काश जेंडरल विपन रावट यहां पर वापस आते, काश इस गाउं के लिए कुछ कर पाते और काश उनकी वो सारे सपने और वो सारे वादे इस गाउं के लिए पूरे हो पाते। मौझूद थे सीडियस और इसके बाद बताय जा रहा है कुछ ही दूर पर जाकर ये हेलिकॉप्टर क्रैश हुआ उससे पहले का ये विडियो सामने आया है प्रमोध माधव हमाई साथ हमाई सायोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं और प्रमोध क्योंकि ये विडियो जो है ये दिखा रहा है कि किस तरीके से वहां दुंद भी थी क्या वेदर था ये दिखा रहा है आप सब्सक्राइब बताइए ये जिस जो तस्वीर हम देख रहे ह क्लाइमेट अभी भी है यहां से सो मीटर नीचे वहां का क्रैश साइट है अभी कल जैसा कि वह वेदर का अभी ऐसा ही था फूरा कम्प्लीटली कवर्ड इन मिस्ट यही तो पहला सब प्रॉब्लम था जो विजुल्स आपने देखा पहले वह हेलिकॉप्टर मी 17 का एक टू लोकल्स को यह सब कुछ सौर्टी के बारे में पता है क्योंकि यहां पर इतना जारा मिस्ट है इस लोकेशन से इधर राइट साइड यहां लेफ साइड से वह चलेंगे नॉर्मल थाइम पर लेकिनों अगर ऐसा कुछ मिस्ट होंगा तो इतल बी वेरी मस्ट तो एक्शली सी वही तो प्रॉब्लम बोल रहे हैं अभी यहां से सो मीटर नीचे वहां पर क्रैश साइट है वहां वो एलिकॉप्टर का पार्ट्स भी है आर्मी परस्टनल पूरा सब कुछ वहां पर है और अब को अभी ही इन्फरमेशन मिला है कि वह ब्लाक पॉक्स भी उनको मिल गया प्रमोद जैसा मैंने आप से पहले भी इस सवाल रखा कि देखिए जो ये हम लास यो तस्फीर देख रहे हैं तो अभी फिलाल यही मौसम कल भी बना हुआ था वहां पर रहने वाले शश्मदीद क्या बता रहे हैं कि कुछ ऐसा वेधर था विजबिल्टी कितने मीटर की रही होगी? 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 आखिरकार यहादसा कैसे हुआ इस पर भी देखिए नजर बनाई गई है कि यहाँ पर जाच के आदेश पर दे दिये गया है लेकिन प्रमोट आप क्योंकि वहाँ पर मौजूद है उस वक्त आसपास कैसा इलाका है जहाँ पर यह क्रैश हुआ विमान आसपास लोग भी थे ज जो हाँ पर बैठ एक किसी को नहीं अलाव कर रहे है क्योंकि टॉप ओफिशल्स वहाँ पर है और पुरा लाइका वहाँ पर जगा पर अभी सर्च भी वो रहा है यह प्रॉब्लम की सर्च ऐसा इसली नहीं कर सकते हैं विकॉस अफ दॉमिस्ट और यह प्रॉब्लम है कि जस 100-100 मीटर की नीचे वहां से बहुत जार विलेगे नो इक रफ खिलिफ भी है यह तो बहुत ही रफ है पर यह रिजिदेंस यहां पे तो बोल रहे हैं कि लेक दो तीन गार है का सपास उन्होंने वह तो पहले वह दे वेंट ओवर एक टू है उन्होंने बोला कि पहले उनको एक बड़ा बड़ा नॉइस आदे हर्ट नॉइस वहां पर जब गहे थे वह से देख रहे थे पूरा-पूरा आग ता लेगे अब क्या रहा है और अब क्या रहा लास्ट मूमेंट पे वह समझने की कोशिश की जा रही है क्योंकि जो चश्मदीद वहां पर ते हो कह रहे है कि बहुत फ्लाइड ये जो प्लेइन था ये हलिकॉप्टर ये बहुत नीचे फ्लाइड कर रहा था अब ब्लैक बॉक्स अब ले लिया गया है अब आगे जाच इसी दिश्रा में आगे बढ़ेगी कि आखिरकार वजह क्या रही इस विमान के हादसे की क्योंकि मौसम अचानक से जैसा हम अभी भी तस्वीरों में देख रहे हैं जो पहली तस्वीर जब क्रैश होने से पहले कि जो तस्वीर आई उसमें भी हमने देखा कि वहां पर भी वैदर जो है वो बहुत खराब था तो वजह क्या हो सकती है ब्लैक बॉक्स हाथ में लगाए प्रमोट अब उन्ह आई अधनया वरे शिय्क्रहणा भी अजो होने से खाँ तो रहे हां अभी विशयर्टी सुवा घंचे ते ही जार्म आप उस व्हम आपे पुछे पॉन्चें लूज अपे ते वोभी पॉसमे नहीं ता और तुभा अगे जब हम यहां पाँचा थे वह उसमार्मी पांचे यहां पे थे वो भी completely search कर रहे थे like no we are sorry we couldn't show anything because of the mist here but उस वहां जगा पे अभी भी search हो रहा है क्योंकि black box मिल गया but like any other item that they couldn't find वो भी वो search कर रहे है इस black box से altitude का recording पूरा पूरा like mechanical recording सब कुछ इसमें record हो जाएगा और इस वेरी easy to find out exactly क्या हुआ मी 17 V5 के साथ बिल्कुल तो देखिए black box सभी plane में रहता है चाहिए passenger plane हो cargo या flight हो और ये वायू यान में उडान के दोरान विमान से जुड़ी सभी तरह की जो गतविधिया है उनको record करने वाला एक तरीके से उपकरान होता है और इसे या flight data recorder डर भी कहा जाता है और आम तोर पर ये box जो है वसे रक्षा की दृष्टी से विमान के पिछले हिर्से में रखा जाता है और अब ये जब black box हाथ में आया है तो अब जानकारी इससे जटाई जाएगी कि आखरकार क्या गतविधिया इसमें record की गई आखरी वक्त में लेकिन जो विडियो आए हैं वो ये दिखा रहे हैं कि देखे मौसम थोड़ा खराब था जो चश्मिदीद हैं वो ये कह रहे है कि plane helicopter जो था वो थोड़ा नीचे से ओड़ रहा था ये सारी बाते कही जा रही है प्रमोद और इस सब में भी आप जरा क्योंकि तस्वीरे तो हम नहीं देख पाएंगे visibility अभी भी वहां पर कम दिख रही है लेकिन क्या वहां पर अभी भी टीम मौझूद है किस तरीके से वो जाच में जुटी होई है अभी भी टीम मौझूद है यहां पर तमिलनादय पोलिस भी है एरफोर परसनल है आर्मी परसनल भी है और इंपोर्टन अस्पेक्ट कि यहां से नीचे हम नहीं चल सकते हैं क्योंकि वहां पर जो हुआ था वो इंपोर्टन इशू है अभी परसनल भी परसनल भी वो काम कर रहे हैं उसमें बहुत जादा रहीं होगा तो इसलिए हम भी वेट कर रहे हैं कि एरफोर यह ब्लाक बॉक्स को अनलाइज करें और पता करें कि क्या एक्जाक्ली गुआ था उस बाक्त तो फिलाल ब्लाक बॉक्स जो है वो बरामत कर लिया क्या है और आखनी वक्त पर कोई रिकॉर्डिंग होगी और उसी के साथ साथ ब्लाक बॉक्स जो है वो भी जो है अब अपने कबजे में कर लिया गया है प्रमोध हमाई साथ हमाई सेयोगी उसी जगे पर बने हुए हैं जहां पर देखे ये विमान क्रैश हुगा था प्रमोध कुछ और तासा जानकारी जो आप जुटा पा रहे हों क्या कह रहे हैं वहाँ पर जो चश्मदीद हैं वो किस तरीके से वहाँ कितने लोग थे जो बहुत गंभीर अवस्था में थे अस्पतार ले जाना पड़ा क्या इस्तिती उस समय की थी क्या बता रहे हैं लोग पर एक मामला यहां कि मैंने पहले से बोला यह तो बहुत बड़ा रफ टेरेन है यहां के लोकल रेसिदेंस वो तो पहला रेस्पॉंडर स्था दे डिट अ कमेंटबल जॉब दी रिस्क्वट तीन लोगों को उनने यहां से वस बरनिंग डिपरी से ब्रॉट ने आउटसाइड बेट शीट और सब कुछ उज़ उसकर कर उनको यहां से लेकर बाहर आया और ओफीशल्स को इनफर्म करकर ऑस्पिताल को लेकर से लगे है और क्या होगा है कि उस वक्त की बात ही उनको पता चला है कि ऐसा उस प्रैश साइड के नीचे और लोग फसका है थे जो उस वक्त आये थे और वो भी रिस्क्यू करने से यह यह लोकल रिसिदेंस 11.30 जस्त विदिन 5 मिनिट्स उनने स्टार्ट करते हैं प्रमोट आप बने रही है हमाय साथ प्रमोट भी हमाय साथ है नेहा बातम भी हमाय साथ हमाय सेयोगी मौजूद है वो उस गाउं में है जहां पर उनका परिवार रहता है जहां चाचा और उनके परिवार के लोगें उनसे भी बात करेंगे झाल झाल